Good morning बच्चो, अब हम 1 से लेके 1000 तक की counting जानते हैं, चलिए आगे की counting भी सीख लेते हैं, अब हमें पता है 100 100 sticks के 10 bundles का मतलब हुआ 1000 sticks, चलिए अब हम 1000 sticks का एक बड़ा सा bundle बनाते हैं, अब हम इस बड़े bundle का इस्तिमाल करके चलिए चलिए काउंटिंग करते हैं, तो हमें पता है 1000 का मतलब है 10 hundreds, 2 bundle of 1000 यानि की 2000, 3 bundle of 1000 यानि की 3000, 4 bundle of 1000 यानि की 4000, 5 bundle of 1000 का मतलब हुआ 5000, 6 bundle of 1000 का मतलब 6,000, 7 bundles of 1000 का मतलब 7,000, 8 bundles of 1000 का मतलब हुआ, 8,000, 9 bundles of 1000 का मतलब हुआ, 9,000, और 10 bundles of 1000 को क्या बोलेंगे, 10,000, चलिए देखते हैं हमने जल्दी जल्दी कैसे काउंटिंग करी, 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7,000, 8,000, 9,000, and 10,000, हमने 1000 स्टेक्स का बंडल बनाया, और काउंटिं की 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 6000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000, 11,000, 12,000, 13,000, 14,000, 15,000, 16,000, 17,000, 18,000, 19,000, और 20,000, इस तरह हर बार हम 1000 की संख्या से आगे बढ़ रहे हैं, इसे कहते हैं, counting by thousands, तो अब हम जान गए है, counting by thousands क्या होता है, आज के लिए बस इतना ही, बाई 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 बच्चों!